जादुई केतली। पचास साल पहले एक बूढ़ा देहाती doctor शहर में आया। उसने अपना घोड़ा बांधा और धीमे से वह एक दवाई की दुकान में पिछले दरवाजे से घुस गया और युवा drug clerk से चर्चा करने लगा। एक घंटे तक बूढ़ा doctor और clerk धीमे धीमे बातें करते रहे। फिर doctor बाहर गया। वह अपनी बग्घी के पास पहुंचा और उसने उसमें से एक बड़ी सी पुरानी केतली निकाली, एक बड़ा लकड़ी का पैडल भी, जिसका प्रयोग केतली के सामान को हिलाने में किया जाता था, और उसने इन चीज़ों को स्टोर के पिछवाड़े में रख दिया। clerk ने केतली की जांच की, अपनी अंदर की जेब में हाथ डालकर नोट निकाले और doctor को दे दिए। clerk ने doctor को कुल $500 दिए थे जो उसकी पूरी बचत थी। doctor ने clerk को एक छोटा सा कागज़ का टुकड़ा दिया जिस पर एक गोपनीय फॉर्मूला लिखा हुआ था। उस छोटे से कागज़ पर लिखे हुए शब्द किसी राजा के खजाने के बराबर कीमती थे, परंतु doctor के लिए नहीं। ये जादुई शब्द केतली का उबलना शुरू करने के लिए आवश्यक थे, परंतु न तो doctor और न ही clerk ये जानते थे कि इस केतली से कितना अथाह धन बरसेगा। बूढ़ा doctor केतली को $500 में बेचकर बहुत खुश था। clerk अपने पूरे जीवन की बचत को एक कागज़ के टुकड़े और एक पुरानी केतली के लिए दांव पर लगाकर बहुत बड़ा जोखिम ले रहा था। उसने सपने में भी नहीं सोचा था कि उसके निवेश से केतली जब उबलेगी तो उसमें से पिघला हुआ सोना बहेगा जो एक दिन अलादीन के चिराग के चमत्कारी प्रदर्शन को भी पीछे छोड़ देगा। clerk ने दरअसल जो खरीदा था वह एक विचार था। पुरानी केतली और लकड़ी का पैडल और कागज़ पर लिखा हुआ एक गोपनीय संदेश तो साथ में मिले थे। केतली का चमत्कारी प्रदर्शन तब होना शुरू हुआ जब इसके नए मालिक ने गोपनीय निर्देशों के साथ एक ऐसा तत्व मिलाया जिसके बारे में doctor कुछ नहीं जानता था। सोचकर देखिए, क्या आप बता सकते हैं कि वह क्या था जो उस युवक ने गोपनीय संदेश के साथ मिलाया था जिसकी वजह से केतली से सोना बरसने लगा? यहाँ पर आपको एक ऐसी वास्तविक कहानी बताई जा रही है जो कल्पना से भी अधिक हैरान करने वाली है, उन तथ्यों की कहानी जो एक विचार के रूप में प्रारंभ हुए। आइए हम सोने के उस विशाल ढेर की तरफ देखें जो इस विचार से उत्पन्न हुए। इसने बहुत धन कमाया है और आज भी ये दुनिया भर में उन लोगों को बहुत धन कमा कर दे रहा है जो केतली की सामग्री को करोड़ों लोगों तक पहुंचा रहे हैं। पुरानी केतली आज दुनिया में शक्कर के सबसे बड़े उपभोक्ताओं में से एक है और इस वजह से यह हजारों लोगों को गन्ना उगाने का, शक्कर बनाने का और शक्कर बेचने का रोजगार उपलब्ध करा रही है। पुरानी केतली हर साल करोड़ों कांच की बोतलों को काम में लेती है जिससे कांच का काम करने वाले बहुत से लोगों को रोजगार मिलता है। पुरानी केतली पूरे देश में क्लर्कों, स्टेनोग्राफर्स, कॉपीराइटर्स और एडवर्टाइजिंग विशेषज्ञों की फौज को रोजगार देती है।
इसने उन दर्जनों कलाकारों को दौलत और शोहरत दिलाई है जिन्होंने इस प्रोडक्ट का विज्ञापन करते हुए बेहतरीन पिक्चर्स बनाई हैं। पुरानी केतली ने एक छोटे से दक्षिणी शहर को दक्षिण की बिजनेस राजधानी बना दिया है, जहां ये प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से शहर के हर बिजनेस और हर नागरिक को लाभ पहुंचाती है। इस विचार का प्रभाव अब दुनिया के हर सभ्य देश को लाभ पहुंचाता है और इसे छूने वाले हर आदमी को सोने की बहती हुई धारा में से हिस्सा मिलता है। केतली से बरसते सोने ने दक्षिण के एक प्रसिद्ध कॉलेज को बनाया, जहां हजारों युवक और युवतियां सफलता के लिए अनिवार्य प्रशिक्षण प्राप्त करते हैं। अगर पीतल की यह पुरानी केतली बोल सके तो ये हर भाषा में रोमांस की रोमांचक कहानियां सुनाएगी। प्रेम का रोमांस, बिजनेस का रोमांस, प्रोफेशनल पुरुषों और महिलाओं का रोमांस जो इसके द्वारा प्रतिदिन प्रेरित होते हैं। लेखक कम से कम एक ऐसे रोमांस के बारे में पूरी तरह से आश्वस्त है क्योंकि वह इसका एक हिस्सा रहा है और यह उस स्थान से ज़्यादा दूर शुरू नहीं हुआ था जहां ड्रग clerk ने पुरानी केतली खरीदी थी। यहाँ पर लेखक अपनी पत्नी से मिला था और उसी ने लेखक को इस जादुई केतली के बारे में पहली बार बताया था। उस समय भी वे इस केतली में उबलने वाला सामान ही पी रहे थे जब लेखक ने उससे पूछा था, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? आप कोई भी हो, आप कहीं भी रहते हो, आप कोई भी काम करते हो, भविष्य में इतना याद रखें कि जब आप कोका कोला शब्द सुने तो आप ये याद कर लें कि दौलत और प्रभाव का ये साम्राज्य एक आसा कैंडलर ने उस विचार से शुरू हुआ था और ड्रग clerk गोपनीय फॉर्मूले के साथ जो रहस्यमयी तत्व मिलाया था वह था कल्पना। योजक चिन्ह। ठहरिए और इसके बारे में एक पल सोचिए। ये भी याद रखें कि अमीरी के जो कदम इस पुस्तक में बताए गए हैं उन्हीं के सहारे कोका कोला का प्रभाव दुनिया के हर शहर, कस्बे, गांव और चौराहों पर फैला है और आपके मस्तिष्क में उत्पन्न होने वाला हर विचार, जो कोका कोला की तरह दमदार और संभावनापूर्ण हो, दुनिया भर की प्यास बुझाने वाले इस रिकॉर्ड की बराबरी कर सकता है।